ओके दोस्तों तो चलिए सेकंड पार्ट स्टार्ट करते हैं। पेपर नंबर वन का SAMPLE paper 1 का पहला जो पहला पार्ट हमने ऑब्जेक्टिव वाला कर लिया है। अब क्वेश्चन नंबर छः से देखिए, कह रहा है A equal to one two three है, B equal to four five six seven है और एफ का मान आपको दिया गया one four two five three six. A और बी पर फलन है, तो दिखाइए कि एफ एक एक ही है। बहुत ही सिंपल है, देखिए ए के पास जो अवयव है वो कौन है, कौन है, वन टू थ्री है, और इधर जो अवयव है आपके पास है क्या है, चार पाँच छः और सात, ठीक है ना। तो आप देखिए एक के प्रत्येक बिंदु के लिए केवल एक ही प्रतिबिंब बन रहा है। ए का कनेक्शन फोर से है, दो का कनेक्शन पाँच से है, तीन का कनेक्शन छः से है। चूंकि ए के प्रत्येक बिंदु के लिए केवल एक ही प्रतिबिंब बन रहा है, अतः यह फलन कैसा होगा, एक एक ही होगा। बस इसको यही इस तरीके से आपको लिख करके आना है। अगला क्वेश्चन है, तुल्यता संबंध को परिभाषित कीजिए। तो ऐसा संबंध जो कि क्या हो, स्वतुल्य हो, सममित हो और संक्रामक हो, ऐसे संबंध को हम बोलते हैं स्वतुल तुल्यता संबंध बोलते हैं।
और संक्रामक। तुल्यता
चलिए सेकंड क्वेश्चन देखिए, कह रहा है कि कॉस, ये आपके पास ए दिया गया है और कह रहा है कि A transpose into A equal to I. कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को, तो ए आपके पास दिया गया है, ए ट्रांसपोज आप निकाल लीजिए। ए ट्रांसपोज मतलब ए का परिवर्त आव्यूह, तो ए का परिवर्त आव्यूह क्या करेंगे, इसको इसके रो को कॉलम में पलट देंगे और दोनों को हल कर दीजिए।
सर पंक्ति का रोक
तो I think कि आप कर लेंगे, इसमें कोई दिक्कत होगी नहीं। गुणा कर लेंगे, गुणा करने के बाद आपके पास में कितना आ जाएगा, वन जीरो जीरो वन, ठीक है ना। ये हो जाएगी आपकी कंडीशन परिवर्त आव्यूह की। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, x तथा y का मान ज्ञात कीजिए। यदि x plus y equal to इतना दिया है, x minus Y, अभी करवाया था ये क्वेश्चन, एक बार आप ऐड कर दीजिए और एक बार आप माइनस कर दीजिए, एक बार आपका आंसर आ जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन, हाँ, दर्शाइए कि f x equal to cos x square द्वारा परिभाषित फलन एक सतत फलन है, ठीक है ना। तो सतत फलन के लिए आपको क्या पुट करना पड़ता है, दाईं सीमा बराबर बाईं सीमा इक्वल टू फलन का मान। तो इसको कर देता हूं मैं, थोड़ा सा हेल्प आपकी, देखिए कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को। सतत वाला पार्ट से सरल इसका नीचे वाला हिस्सा दिया गया है, ऊपर वाला थोड़ा डिफिकल्टी है, नीचे वाला पार्ट इसका सरल है। चलिए कैसे प्रूव करते हैं सतत फलन देख लीजिए। तो आपके पास में f x equal to cos x square है, इक्वल टू आपको सतत फलन प्रूव करना है। अब इसने देखो ध्यान से, ये बिंदु नहीं दिया आपको, ये किसी बिंदु पर इसने नहीं बोला है, तो इसने किसी बिंदु पर नहीं बोला है तो आपको अपने हाथ से बिंदु मानना पड़ेगा। माना कोई बिंदु है x equal to k, x equal to k, आपने x इक्वल टू के कोई बिंदु मान लिया, तो सबसे पहले f ऑफ के का मान ज्ञात कीजिए।
के।
तो f ऑफ के का मान कितना आएगा, cos ऑफ के का स्क्वायर आ जाएगा, cos ऑफ के का स्क्वायर आ गया। अब इसके बाद आपको k पर लिमिट भी निकालनी पड़ेगी, तो limit x tends to k f x मतलब कितना हो जाएगा, limit x tends to k f x कितना आपके पास cos x का स्क्वायर, x की जगह k रख दो तो कितना हो गया cos k का स्क्वायर।
ये हो गया कॉस के स्क्वायर। इस तरीके से आप देखिए कि जो फलन का मान आ रहा है वो आपके सीमा के मान के बराबर है। ठीक है, सीमा के मान के क्या है,
बराबर।
बराबर आ रहा है। अतः दिया गया फलन के पर सतत है।
सतत।
और के क्या है, कोई भी बिंदु है डोमेन का।
अच्छा।
डोमेन क्या होती है, एक्स की रियल नंबर, कॉस एक्स की डोमेन क्या होती है, रियल नंबर। अतः फलन सतत है। डन, क्लियर आ गया समझ में? बोलो भाई।
लेफ़्ट हैंड
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। हाँ, लेफ्ट देखिए, राइट हैंड लेफ्ट हैंड यहाँ पर निकालने की जरूरत मैं नहीं समझता हूँ है, क्योंकि फलन आपको एक ही दिया गया कॉस एक्स स्क्वायर। अगर ऐसा होता कि x ग्रेटर देन ए पे फलन कुछ और है, लेस देन ए पे फलन कुछ और है, जैसे आपको मान लो x ग्रेटर देन ए पे, x लेस देन ए पे दो फलन आपको दिए गए होते अलग अलग, कुछ और कुछ और, तो आपको वहां पर दाईं सीमा और बाईं सीमा का कंसेप्ट उठता।
हाँ हाँ।
बट यहाँ पर ऐसा कुछ है नहीं, सीधे आपको एक ही टाइप का फंक्शन दिया गया है, तो आपको अलग अलग तरीके से दाईं और बाईं सीमा निकालने की जरूरत नहीं है। चलिए क्वेश्चन हो गया। A x plus b y square equal to cos y, बोलो कर लोगे? ए एक्स का कितना हो जाएगा, ए हो जाएगा, और फिर इसका कितना हो जाएगा टू वाई और बी, और साथ में कितना d y by d x. भाई बी कांस्टेंट है, वाई स्क्वायर का two y equal to cos y का कितना हो जाएगा, माइनस का साइन वाई, बस हो गया।
साइन।
तो d y by d x को अलग कर लो, तो ये कितना हो जाएगा, minus sine y minus a, ये इधर चला गया ए, तो माइनस ए हो जाएगा और टू वाई बी आ जाएगा नीचे, तो आंसर आ गया टू बी वाई।
यस।
चलो खत्म हो गया क्वेश्चन। वृत्त के क्षेत्रफल आर त्रिज्या के सापेक्ष आंसर याद हो चुका होगा दस पाई, कितना हो जाएगा दस पाई, क्योंकि टू पाई आर होता है।
दस पाई।
ओके, उत्पाद की एक्स इकाइयों के लिए कुल प्राप्त आय में आर एक्स में से प्रदत्त है, तो पाँच पर सीमांत है, तो पहले इसको अवकलन कर लो, कितना हो जाएगा छः एक्स प्लस छः, छः एक्स प्लस छः और आपका एक्स इक्वल टू पाँच है ना, तो छः पंचे तीस प्लस छः छत्तीस होगा, तो आंसर कितना हो गया इसका छत्तीस।
छियासठ है। हाँ सॉरी।
क्लियर, क्लियर है सीपी? हाँ बेटा,
सर आठवें के अथवा में minus sine y by d x होगा।
हाँ, minus sine d by d x, बेटा यहाँ तो प्लस है ना, a, a plus b y square है ना,
सर अपन एक्स के सापेक्ष अवकलन कर रहे हैं और वहाँ जो है cos y है। अंत में dy by D x
हाँ अरे हाँ बिल्कुल बिल्कुल सही, वेरी गुड बेटा, बिल्कुल सही है, आएगा आएगा आएगा। यहाँ से फिर इसके बाद इसको लाना पड़ेगा, तो थोड़ा सा जल्दबाजी हो गई यहाँ पे, इसको सही कर देता हूँ मैं। ये कुछ नहीं आएगा, ये d y by d x को आप यहाँ लाएँगे तो ये बन जाएगा d y by d x two y b plus कितना हो जाएगा sine y equal to minus का ए। अब आपके पास में जो d y by d x आएगा वो आपके पास में आ जाएगा minus a upon two y b plus sine y, ठीक है, ये आएगा आंसर। तो ऐसी गलतियाँ एग्जाम में भी होती हैं, मत करिएगा। कई बार क्या कॉन्फिडेंस लेवल हाई होने से ऐसी गलतियाँ हो जाती हैं कि अपन अगला d by D x भूल गए, ऐसा कर दिया कुछ। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, इसमें क्या करना पड़ेगा आपको, रूट एक्स को टी लेना पड़ेगा, और रूट एक्स को टी लेंगे तो कितना आ जाएगा, one upon two root x आ जाएगा, कितना d t by d x. तो one upon root x d x, ये टू को ऊपर भेज दीजिए, one upon root x d x equal to कितना बन जाएगा, टू डी टी। बोलो कर लोगे कि आगे मैं कराऊं?
कर लेंगे सर।
चलो अगला, लॉग एक्स का मान ज्ञात करना है। करना क्या है, लॉग एक्स तो पहला फलन रहेगा, द्वितीय फलन के लिए आप एक्स को वन मान लीजिए, द्वितीय फलन के लिए एक्स को क्या मान लीजिए वन। तो इसको हल करने के लिए आपको लिखना पड़ेगा log x multiply by one, log x multiply by one. Any problem? चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, दर्शाइए कि sine inverse two x under root one minus x square equal to two cos inverse x, ठीक है ना। आपको यहाँ पे two cos inverse x show करना है। इसको कैसे शो करेंगे देखिए, अगर आप यहाँ पे एक्स की जगह एक्स की जगह कुछ ऐसा पुट कर दें कि ये टू कॉस इनवर्स एक्स बन जाए, है ना। एक्स की जगह आपको कुछ ऐसा पुट करना है कि ये टू कॉस इनवर्स एक्स बन जाए आपको। तो यहाँ पे आप एक्स की जगह अगर आप साइन थीटा पुट करते हैं तो नहीं बनेगा, अगर आप एक्स की जगह कॉस थीटा पुट करते हैं तो आपका काम बन जाएगा। चलिए इसको सॉल्व करके बता देता हूँ मैं किस तरीके से करेंगे। इनवर्स का क्वेश्चन है और जो इनवर्स का कंसेप्ट है वही आपका डिफरेंशिएशन में भी यूज़ होगा, वही कंसेप्ट आपका इंटीग्रेशन में भी यूज़ होगा। तो मतलब इनवर्स जो है हर क्षेत्र में इंपॉर्टेंट है। चलिए सॉल्व करते हैं। तो आपके पास फंक्शन है, देखिए लेट मान लीजिए y is equal to आपके पास में कितना, sine inverse two x bracket में वन माइनस एक्स स्क्वायर। तो आपने क्या पुट करना है, आपको पुट करना है x equal to cos theta, मतलब भविष्य में थीटा इक्वल टू कितना हो जाएगा, cos inverse x, theta equal to cos inverse x हो जाएगा। तो y is equal to sine inverse two cos theta और ब्रैकेट में one minus cos square theta.
हाँ अब two cos theta one minus cos square theta होता है कितना? साइन स्क्वायर थीटा। तो साइन का मैं रूट ले लिया साइन स्क्वायर का, तो बन गया साइन थीटा। अभी अपने पास कितना आ गया? Y equal to sine inverse two cos theta into sine theta, ये होता है sine of two theta. Sine inverse से साइन कैंसिल हो गया, केवल बचा टू थीटा। तो टू थीटा की जगह क्या पुट करना आपको? आपको cos inverse x. Yes done, clear आया? समझ में नहीं आया बताइए। आ गया? ओके, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हाँ, tan inverse one plus this plus this का वैल्यू फाइंड करो, तो बहुत ही सिंपल है। टेन इनवर्स वन कितना होता है? Forty five degree pi by four. Cos inverse minus one by two कितना होता है? वन ट्वेंटी डिग्री, मतलब कि प्लस का टू बाई बाई थ्री। और sine inverse minus one by two कितना होगा? माइनस बाहर आ जाएगा, साइन की वन बाई टू कितना होता है? पाई बाई सिक्स। इसको हल कर लीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। सदिश इतने के अलोंग मात्रक सदिश, बहुत ही सिंपल है, सदिश A upon mod of A कर दीजिए, ये आ जाएगा। अगला सदिश इतने और इतने के बीच कोण ज्ञात कीजिए। देखो भाई ये क्वेश्चन गलत दिया हुआ है, यहाँ पे प्लस है ये माइनस है, तो एक ही चीज़ होगी, या तो एक टाइम में प्लस होगा या तो एक टाइम में माइनस होगा। और दो सदिशों के बीच का कोण ज्ञात करने का सूत्र आप जानते हैं क्या होता है?
Cos theta is to sir
हाँ
अगर ऐसा क्वेश्चन बोर्ड में आ जाता तो बोनस मिलेगा जैसे सर।
हाँ, तो आपको बोनस मार्क्स मिलेगा वहाँ पे, वो क्वेश्चन की गलती तो आपको बोनस मार्क्स पे जाएगा, बाकी वो सही आएगा क्वेश्चन, या तो प्लस आएगा या तो माइनस आएगा। तो ये फार्मूला लगा करके जो लिखा है आपके सामने, A one A two B one B two C one C two upon under root A one square A two A one square B one square C one square A two square B two square C two square का स्क्वायर रूट करके आप इसका बीच का कोण निकाल सकते हैं। एक रेखा दिक् कोज्याएं ज्ञात कीजिए जो निर्देशाक्षों के साथ समान कोण बनाती हैं। तो इसको मैंने कई बार करा रखा है, L equal to M equal to N लेकर के cos alpha equal to cos beta equal to cos gamma कर रखा, बन जाएगा बच्चों।
हाँ sir, three cos square alpha equals to one तो
क्वेश्चन नंबर थर्टीन के बारे में पूछ रहा हूँ।
यस सर। ये है सर एक एक दो।
हाँ तो बन जाएगा, आगे बढ़े।
जी सर।
हाँ चलिए देखिए, रेखा कह रहा है इतने का सदिश समीकरण ज्ञात कीजिए। कैसे ज्ञात करते हैं सदिश समीकरण? सबसे पहले सदिश समीकरण आपको बनाना पड़ेगा, बिंदु देखने पड़ेंगे और उसके बाद देखना पड़ेगा कि वो किसके समांतर जा रही है, तब बनेगा आपका रेखा का सदिश समीकरण।
ये बना लिया हमने रेखा का रूप। X minus minus three upon two equal to y minus four upon five, y minus five upon four equal to z minus minus six upon two. क्यों? क्योंकि जो कार्तीय रूप होता है वो होता है रेखा का x minus x one upon a equal to y minus y one upon b equal to z minus z one upon c, ये रूप हुआ करता है। तो इस रूप में सेट कर लिया। अब यहाँ पे देखिए ये मिल गया एक्स वन, ये मिल गया वाई वन और ये मिल गया जेड वन। तो सबसे पहले रेखा का सदिश बना लीजिए कि जिस सदिश से जा रही है, तो किससे जा रही है, minus three i cap plus five j cap minus six का के कैप। ये बिंदु सदिश है रेखा जिससे जा रही है। ओके, सदिश ए। और किसके समानांतर है, रेखा का दिशात्मक सदिश क्या है, दो चार दो, मतलब जो उसका सदिश बनेगा दिशात्मक सदिश वो कितना बनेगा, दो आई कैप प्लस चार जे कैप प्लस दो के कैप। ये बन गया इसका दिशात्मक सदिश। अब आपको रेखा का समीकरण लिखना है, तो क्या समीकरण होता है रेखा का वेक्टर फॉर्म में, vector A plus lambda vector B, तो कितना हो जाएगा minus three i cap plus five j cap minus six k cap plus lambda times of vector B. Vector B का मान पुट कर दो, कितना है दो चार दो, दो आई कैप प्लस चार जे कैप प्लस दो के कैप, आंसर आ गया। डन, नोट कर लीजिए इसको इस तरीके से। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये सी यू ई टी में भी आता है ऐसा क्वेश्चन, मतलब आपके एग्जाम के साथ साथ एक कॉम्पिटिशन में भी आएगा ये क्वेश्चन इस तरीके का। बोलो समझ में आ गया? चलो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि बिंदु इतने और इतने को मिलाने वाले सदिश का मध्य बिंदु, तो बहुत ही सिंपल है, x one plus x two upon four i cap, तो दो प्लस चार कितना होता है छः, छः बटे दो यानी कि तीन आई कैप, तीन प्लस एक चार, चार का आधा दो, दो जे कैप, और चार माइनस दो हो गया दो, तो प्लस का के कैप क्योंकि दो का आधा एक, ये मध्य बिंदु हो गया, ठीक है ना, क्लियर है।
Yes.
मध्य बिंदु के निर्देशांक निकालने का, मध्य बिंदु का वेक्टर कैसे निकलता है देखिए, अगर आपके पास में P और Q दो स्थिति हैं और इनका जो सदिश बन रहा है, पहले का बन रहा है OP वेक्टर और दूसरे का बन रहा है OQ वेक्टर, तो इनका जो मध्य बिंदु होगा M है, तो M का जो स्थिति सदिश बनेगा वो बनेगा O P plus O Q by two, O P plus O Q by two, इस तरीके से। तो बस मैंने यही किया है, P का सदिश बनाया, Q का सदिश बनाया और दोनों को जोड़ करके क्या कर दिया, हाफ कर दिया। और याद रखिएगा अगर अंतः विभाजन है तो प्लस लगता है और बाह्य विभाजन है तो क्या लगता है, माइनस।
माइनस लगता है।
अंतः के लिए अगर क्वेश्चन में अंतः ना बोले कुछ तो अंतः ही मानना, अंतः के लिए प्लस यूज करना, बट अगर क्वेश्चन बाह्य कह दे तो क्या लगाओगे, माइनस का साइन। चलिए अगला question P A upon B निकालना है, जबकि पी बी का मान इतना है, पी ए इंटरसेक्शन बी आपको इतना दिया गया है, तो बहुत ही सिंपल है, P A by B equal to P A intersection B upon कितना, पी बी। दोनों वैल्यू रख दीजिए, फॉर्मूले में सब कुछ आपको दिया गया है, आंसर आ जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है कि ए और बी स्वतंत्र घटनाएँ हैं, तो पी ए इतना दिया है और पी बी इतना दिया है, तो पी ए इंटरसेक्शन बी बहुत ही सिंपल है, दोनों का गुणा कर दीजिए, क्योंकि स्वतंत्र के लिए P A intersection B equal to P A into P B होता है, तो दोनों का गुणा कर देंगे तो zero point three into zero point six that equal to कितना आ जाएगा, zero point one eight, zero point one eight eight. बोलो क्लियर है?
Yes sir.
चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, अगला क्वेश्चन है, कह रहा है कि आपके पास में एक वक्र है जिसका नाम है nine x square plus sixteen y square equal to one forty four. तो पहचानने की कोशिश करिए भैया कि ये वक्र आपको क्या दिखाई दे रहा है, है ना। तो इसको पहचानने के लिए आपको इसको थोड़ा सा हल करना पड़ेगा। अगर मैं 144 को नीचे ले आता हूँ तो सोलह निम्न चौवालीस और ये बन गया नौ, तो ये बन गया एक्स स्क्वायर अपॉन फोर का square plus y square upon three का स्क्वायर इक्वल टू वन। मतलब ये किस फॉर्म में बन चुका है, ये बन चुका है x square upon a square plus y square upon b square equal to one. मतलब ये क्या है, दीर्घवृत्त है। क्या है ये, ये दीर्घवृत्त है। तो ये आपने ये दीर्घवृत्त बना लिया जिसका दीर्घ अक्ष कितना है, चार है, मतलब ये होगा चार कॉमा जीरो, ये वाला पॉइंट, ये वाला पॉइंट होगा माइनस चार कॉमा जीरो एक्स अक्ष में जो आते हैं। हाँ, दूसरे पॉइंट देखिए, दूसरे पॉइंट जो आपको बनाने हैं वो कितना है अपने पास में, तीन दिया है वाई में, तो वाई के लॉन्ग आप बना लीजिए दो ठो पॉइंट, जीरो कॉमा थ्री और जीरो कॉमा माइनस थ्री, ये आपने पॉइंट बना लिए हैं। अब कह रहा रेखा x equal to two, x equal to two, ये है x इक्वल टू वन और ये बीच में x इक्वल टू टू, ये बन गई रेखा अपने पास।
ये मैं रेड पेन से बना देता हूँ, आपको समझ में आए। ये देखिए, रेखा x equal to to से खंडित लघु भाग। अब एक भाग देखो, इसका क्षेत्रफल ज़्यादा दिख रहा है और इसका क्षेत्रफल क्या दिख रहा है, कम दिख रहा है। तो लघु भाग का क्षेत्रफल आपको ज्ञात करना है। देखो क्षेत्रफल ऊपर भी है, नीचे भी है, तो कुल क्षेत्रफल इसने ऐसा तो बोला नहीं है कि प्रथम चतुर्थांश का ज्ञात करो, इसने पूरा ज्ञात करने को बोला है। तो क्या करोगे, दो का गुणा करोगे। क्या करोगे, दो का गुणा। तो यहाँ पे कुल क्षेत्रफल कैसे निकाला जाएगा, देखो मैं निकाल के बताता हूँ। कुल क्षेत्रफल दो वाई डी एक्स दो से लेके चार। क्यों? क्योंकि यहाँ x इक्वल टू टू था और जो खत्म हो रहा वो कहाँ पे हो रहा है, x इक्वल टू चार पे। तो सीमा कितनी लग गई, वाई एक्स दो से लेके चार, और x अक्ष के अंदर निकालना है इसलिए डी एक्स लगाया अपन ने।
चार।
चलो y की वैल्यू निकालो, तो y की वैल्यू कैसे निकलेगी, देखो जो आपके पास समीकरण आपको दिया गया है nine x square plus sixteen y square equal to एक सौ चौवालीस है, तो उससे मैं y का मान निकालता हूँ। नाइन एक्स स्क्वायर हाँ plus sixteen y square equal to एक सौ चौवालीस, तो sixteen y square equal to कितना हो जाएगा, एक सौ चौवालीस माइनस नाइन एक्स स्क्वायर। यहाँ पे वाई स्क्वायर इक्वल टू एक सौ चौवालीस माइनस नाइन एक्स स्क्वायर बटे कितना हो गया सोलह। अगर आपने इसको भाग दे दिया तो वाई स्क्वायर कितना आ जाएगा, यहाँ पे देखिए वाई स्क्वायर इक्वल टू हो जाएगा सोलह गुणे नौ, सोलह से नौ बार एक सौ चौवालीस माइनस एक्स स्क्वायर और नौ बटे सोलह, ठीक है ना, नाइन अपॉन सिक्सटीन ये लिख दिया अपन ने, नाइन बाई सिक्सटीन अपन ने डिवाइड कर दिया उसको। अब यहाँ से y इक्वल टू हो जाएगा अंडर रूट नाइन, नाइन मतलब कितना, थ्री का स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर, और देखो यहाँ पे क्या है, नाइन बाई सिक्सटीन है, हाँ ये हो गया, ठीक है ना, नाइन बाई सिक्सटीन। अब देखिए यहाँ पे इस चीज़ को आपको पुट करना पड़ेगा, तो टू टाइम्स टू से लेके फोर इंटीग्रेशन थ्री का स्क्वायर माइनस, मैं यहाँ पे x square into nine by sixteen है, मैं इसको nine x square upon sixteen पूरे में लिख सकता हूँ। एक मिनट, इसे नहीं लिखो, इसको मैं लिख सकता हूँ थ्री एक्स, देखो क्या लिखा हुआ है समझो, x square into nine by sixteen है, मैं इसको थ्री एक्स बाई फोर का होल स्क्वायर लिख सकता हूँ, बिल्कुल, क्योंकि तीन का स्क्वायर नाइन, चार का स्क्वायर सोलह, तो मैं इसको थ्री एक्स बाई फोर का होल स्क्वायर लिख दिया।
ठीक है, थ्री एक्स बाई फोर का मैंने होल स्क्वायर लिख दिया। ठीक, यहाँ पे क्या कर देंगे, डी एक्स कर देंगे। अब क्या करना पड़ेगा आपको, आपको थ्री एक्स बाई फोर को टी ले लो, let three x by four equal to कितना, टी ले लिया आपने। हम्म, थ्री एक्स बाई फोर को टी ले लिया है। अब d t by d x equal to कितना हो गया, थ्री बाई फोर, एक्स का डिफ्रेंशिएशन कितना हो गया, वन हो गया, और डी एक्स इक्वल टू कितना हो जाएगा, four by three d t. तो डी एक्स की जगह four by three d t. आइए कैसे करते हैं, तो टू लिमिट चेंज हो जाएगी क्योंकि लिमिट अब टी की आएगी, तो एक्स की जगह टू डालोगे तो थ्री टू जा सिक्स, टू से फोर कैंसिल कितनी हो गई, एक्स की जगह आ जाए, टी की जगह आ जाएगा कितना, थ्री बाई टू आ जाएगा, क्योंकि एक्स की जगह आपने टू डाल दिया तो टू से फोर कैंसिल हो गया, तो कितने बार कैंसिल हुआ, दो बार, तो यहाँ पे कितनी लिमिट बन जाएगी अपने पास, थ्री बाई टू। ओके, तो यहाँ पे लिमिट बन गई थ्री बाई टू, ऊपर कितना फोर डालोगे तो फोर से फोर कैंसिल हो जाएगा, लिमिट कितनी बचेगी, थ्री। बहुत बढ़िया। और यहाँ पर कितना आएगा इंटी रूट के अंदर, थ्री का स्क्वायर मतलब थ्री का स्क्वायर ही रहने दो, और minus three x by four कितना हो चुका है, थ्री एक्स बाई फोर को आपने टी मान लिया है, टी का स्क्वायर, और यहाँ पे डी एक्स की जगह कितना, four by three d t, four by three को बाहर लिख दो यहाँ ले जा करके, तो फोर टू जा कितना हो गया, एट बाई थ्री। और अब देखिए आपके पास में लिमिट थ्री बाई टू से लेके थ्री, और आपको फॉर्मूला पता होता है under root a square minus x square, वो बड़ा सा formula x by two under root a square minus x square plus a square by two sine inverse x upon a. तो यहाँ पर आपको three square minus t square में वही वाला फॉर्मूला लगाना है, और फॉर्मूला लगाने के बाद आपको ये लिमिट पुट करनी है, अपर लिमिट थ्री और लोअर लिमिट कितनी, थ्री बाई टू, तब आपका आंसर आएगा। तो मतलब ये क्वेश्चन काफ़ी मेहनत ले रहा है। चलिए ठीक है, तो फिर ऊपर वाले को क्यों करना अगर ऐसा क्वेश्चन आ गया, नीचे वाला बहुत आराम से हो जाएगा। देखिए कह रहा है कि y इक्वल टू एक्स का x अक्ष तथा रेखाओं x equal to minus one और x इक्वल टू टू। चलो इसको अब करते हैं। मुकुल क्लियर हो रहा है क्वेश्चन?
सर जो इसके ऊपर वाला क्वेश्चन था उसमें अपन दीर्घवृत्त का जो बना है उससे अगर y की वैल्यू निकालते तो ज़्यादा सरल पड़ता।
हाँ हाँ देखो,
बनाए हैं एक्स स्क्वायर।
तब भी आपके पास में समीकरण बेटा वही आएगा, थ्री एक्स बाई फोर हर हालत में साथ में आएगा, कंप्लीट रूप से कॉमन नहीं आ रहा ना एक्चुअली।
नहीं सर उस तरीके से ज़्यादा सरल
आप वृत्त को सामने रख करके सोच रहे हो, आप निकाल के देख लो,
सर निकाल रहे थे ना। एक सेकंड सर दीर्घवृत्त की इक्वेशन दिखा दीजिए थोड़ा सा बस।
ये लिखी हुई है nine x square upon four square plus y square upon three square equal to one.
Yes
चलो मैं भी देखता हूँ, यदि यहाँ से ऐसा कह रहे हैं आप तो देख लेते हैं, शायद आ जाए। यहाँ से y square upon three square, y square upon nine equal to one minus x square upon कितना हो गया, सिक्सटीन। तो y is equal to under root one minus x by four का whole square, y upon y, y upon है थ्री का स्क्वायर, यहाँ नाइन चला जाएगा। हाँ बताइए इतना हो जाएगा। हाँ ये थोड़ा सा जल्दी हो गया, क्लियर है?
sir y equal to three upon four under root four square minus x
हाँ वो भी ठीक है। Three upon y square equal to nine by four बन जाएगा ये, बिल्कुल सही कह रहे हो। तो y, y is equal to nine by four bracket के अंदर सिक्सटीन माइनस कितना एक्स स्क्वायर, यही आया है।
sir nine by sixteen होगा ना फिर थ्री बाई फोर होगा।
हाँ थ्री बाई फोर होगा, थ्री बाई फोर राइट।
और
ठीक है, तो आप ऐसे भी कर सकते हैं, ठीक है ना। हमने थोड़ा बड़ा कर दिया है हमने, क्योंकि उसको थ्री बाई फोर को बाहर नहीं लिया, तो आप ऐसे भी कर सकते हैं। ये बात ज़्यादा बेहतर है कि आप इसको इस तरीके से कर लें। समझ में आया? चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। अगले क्वेश्चन में थोड़ा आपको चौकन्ना रहना पड़ेगा। देखिए अगले क्वेश्चन में ग्राफ कैसा बनेगा। y इक्वल टू एक्स जो लाइन होती है वो मूल बिंदु से जाने वाली लाइन होती है। अब जो क्षेत्रफल आपको बोल रहा है कितना, x equal to minus one, तो ये x equal to minus one से लेकर के x इक्वल टू टू, तो एक तरफ का क्षेत्रफल नेगेटिव मिल रहा है, तो माइनस वन से लेके जीरो तक का क्षेत्रफल नेगेटिव मिल रहा है, और जीरो से लेके टू तक का पॉजिटिव है, तो इसकी टेंशन नहीं है, बट इसकी टेंशन है। तो क्या करोगे, दो पार्ट में क्षेत्रफल बटेगा। पहला माइनस वन से लेकर के जीरो और y d x plus zero से लेकर के टू Y d x. Y की जगह देखिए कितना चल रहा है, एक्स ही चल रहा है, क्योंकि दोनों में फलन एक ही है। तो माइनस वन से लेकर के ज़ीरो एक्स डी एक्स, फिर ज़ीरो से लेकर टू एक्स डी एक्स। क्यों रख दिया वाई की जगह एक्स? क्योंकि y equal to x given है। चलो अब देखो, क्योंकि ये क्षेत्र, ये फलन जो है नीचे है एक्स अक्ष के, तो इसलिए इसका आंसर निगेटिव आएगा। बट क्षेत्रफल हमको जोड़ना है तो उस दुर्घटना से बचने के लिए हम पहले ही क्या लगा देंगे, मॉड लगा देंगे। तो मॉड लगा दीजिए। अब बोलिए इसका आंसर कितना आया, एक्स स्क्वायर बाई टू और लिमिट माइनस वन से लेके ज़ीरो, ठीक है, माइनस वन से लेके ज़ीरो, और मॉड लगा रहेगा, भूलिएगा नहीं। ये कितना हो जाएगा देखिए, एक्स स्क्वायर बाई टू और ज़ीरो से लेकर के टू, ज़ीरो से लेकर के टू। चलिए upper limit one by two, देखो भाई वन बाई टू बाहर ले लिया, अपर लिमिट ज़ीरो का स्क्वायर ज़ीरो और माइनस वन का स्क्वायर माइनस, देखो ज़ीरो का स्क्वायर माइनस माइनस वन का स्क्वायर, तो कितना हो जाएगा plus one, sorry sorry plus one नहीं होगा, माइनस वन ही होगा, क्योंकि माइनस वन का स्क्वायर खुद में प्लस वन होगा और ये माइनस लगा हुआ है, बट क्या लगा है आगे मॉड लगा है। फिर वन बाई टू, फिर वन बाई टू, एक्स का स्क्वायर मतलब कितना, दो का स्क्वायर चार माइनस कितना ज़ीरो। तो आंसर कितना आया देखो, ये हो जाएगा माइनस का वन, माइनस वन का माइनस वन का मॉड लगा है, मतलब हो जाएगा वन बाई टू और प्लस और प्लस चार का आधा, चार का आधा कितना हो गया दो, तो आंसर हो गया two plus one by two यानी कि five by two, five by two. तो इसका correct answer five by two होगा। बोलो समझ में आ गया बच्चों?
Yes sir.
Sir एक डाउट रहता है।
बोलो।
जो लिमिट पुट किए हैं जैसे माइनस वन से लेके ज़ीरो और ज़ीरो से लेके माइनस वन पुट करेंगे तो
हाँ नहीं, लिमिट हमेशा लोअर टू हायर चलती है नेचुरली, कम से ज़्यादा की ओर। अगर आप माइनस वन से ज़ीरो कर देते तो फिर साइन चेंज हो जाता उसका, क्योंकि प्रॉपर्टी हमने पढ़ी हुई है निश्चित समाकलन में। क्या प्रॉपर्टी है, ए से लेकर के B f x d x equal to minus of B से लेकर के A f x d x, पढ़ी है ना प्रॉपर्टी?
Yes sir.
हाँ, इस वजह से हम इसका इस्तेमाल नहीं करेंगे, लिमिट को चेंज नहीं करेंगे। बोलो क्लियर हुआ?
Yes sir. Yes sir.
अच्छा चलो आंसर ट्रेस करा देता हूं थोड़ा सा, लॉजिकल मेथड लगा करके आंसर भी चेक कर लो। चलो ग्राफ का नाम क्या है, y इक्वल टू एक्स, मतलब जितना y होगा उतना x होगा।
X
तो चलो अगर यहाँ पर x की वैल्यू टू है तो y की वैल्यू भी कितनी होगी to, और अगर यहाँ पे x की वैल्यू माइनस वन है, सॉरी x की वैल्यू अगर माइनस वन है तो y की वैल्यू भी कितनी होगी माइनस वन।
two minus one
चलो क्षेत्रफल निकालते हैं, समकोण त्रिभुज बन रहा है, क्षेत्रफल बराबर एक बटे दो आधार गुणे ऊंचाई, तो एक बटे दो, आधार भी दो है ऊंचाई भी दो है, दो से दो कैंसिल, कितना आया दो, इतने भाग का एरिया आ गया दो इकाई।
दो इकाई।
चलो अब इतने भाग का एरिया निकालते हैं। एक बटे दो, आधार कितना है? एक।
माइनस
ऊंचाई भी कितनी है? एक।
साइन नहीं लगेगा।
हाँ अरे साइन नहीं लेते भाई आधार ऊंचाई में है तो लंबाई ना, त्रिभुज के क्षेत्रफल में चिन्ह कहाँ लिया जाता है? तो एक बटे दो, आधार गुणे ऊंचाई दोनों एक है तो आंसर कितना आ गया? यहाँ का क्षेत्रफल आ गया एक बटे दो।
एक बटे दो।
अब मैथ जो है नीचे वाले एरिया को निगेटिव समझती है और ऊपर वाले एरिया को पॉजिटिव समझती है, बट हमको क्षेत्रफल निकालना है तो हम टोटल जोड़ेंगे।
निगेटिव समझ पॉजिटिव टोटल जो है।
तो क्या होगा भाई, दो प्लस एक बटे दो, डायरेक्टली कितना आ गया? पाँच बटे दो। तो बिना इंटीग्रेशन का यूज करे आ गया, बट आप इस मेथड का इस्तेमाल अपने उसमें नहीं करेंगे,
नहीं करेंगे।
ये तो शॉर्ट ट्रिक के लिए था, ठीक है। चलो सत्रहवां क्वेश्चन, अवकल समीकरण इतने को हल करना है। देखिए कैसे करेंगे। इसको वेरिएबल सेपरेबल बना लो, मगर इसमें प्रॉब्लम है भाई क्वेश्चन में dx नहीं है, मतलब ये क्वेश्चन गलत है। एक में पक्का dx होगा, एक में पक्का क्या होगा, dx होगा, तो किसी एक के पास dx हो जाएगा। तो मैं यहाँ पर dx कर देता हूँ, क्वेश्चन गलत लिखा हुआ है। तो देखिए कैसे करेंगे इसको, इसको लिखेंगे sec square x into tan y d y equal to minus का sec square y into tan x d x. ये ऐसा क्वेश्चन बनेगा आपके पास में। अब एक काम करो, dy के साथ में dy के साथ में पूरी y वाली पार्टी को ले जाओ। तो y देखो अपने पास में कितना है, टेन वाई है, टेन वाई है। अच्छा, क्वेश्चन की ज़रूरत को देखते हुए मुझे समझ में आ रहा है कि ये वाला पार्ट dy होगा और ये वाला पार्ट क्या होगा, dx होगा, तभी आप इसको सॉल्व कर पाओगे, नहीं तो गड़बड़ हो रही है, ठीक है ना, नहीं तो गड़बड़ हो रही है। अगर आप इसको इस तरीके से नहीं रखोगे तो ये सॉल्व नहीं होगा, क्योंकि सेक स्क्वायर एक्स के नीचे टेन एक्स आना चाहिए तभी इंटीग्रेशन होगा, और सेक स्क्वायर वाई के नीचे किसको आना चाहिए, टेन वाई को, तभी होगा।
टेन
तो इसका जो करेक्ट फॉर्म होगा वो इस तरीके का होगा, यहाँ पर dy चलेगा, यहाँ पे क्या चलेगा, dx चलेगा, और यहाँ पे क्या चलेगा, dy चलेगा।
डी एक्स चलेगा।
चलो इसको एक्सप्लेन अप कर देता हूँ मैं थोड़ा सा और आपके लिए।
सर सर
हाँ
सर सर एक ही सेट करवाएँगे अभी।
हाँ, एक ही, एक ही सेट आज करवाऊंगा,
जी सर।
कोई दिक्कत?
सर मैं वीडियो से पढ़ लूँगा।
हाँ ठीक है, नो प्रॉब्लम बेटा, नो प्रॉब्लम।
इसके।
चलिए देखिए लास्ट क्वेश्चन देख के जाइए। तो यहाँ पर अपने पास में है sec square x into tan y, और यहाँ पे कितना है अपने पास में, ये डी एक्स है, equal to minus of sec square y हो गया इंटू टेन एक्स हो गया, और यहाँ पे कितना हो गया, डी वाई हो गया। तो देखिए आपने डी वाई इधर पे है, डी एक्स इधर पे है, तो यहाँ पे सेक स्क्वायर एक्स रखो, डी एक्स रखो और टेन एक्स को यहाँ से बुला लाओ, तो नीचे कितना हो गया, टेन एक्स, और यहाँ पे कितना है, minus of sec square y है, इधर पे नीचे किसको बुला लाओ, टेन वाई को, और यहाँ पे कितना हो जाएगा डी वाई। दोनों तरफ क्या कर दो, समाकलन कर दो। तो टेन एक्स का डिफरेंशिएशन क्या होता है, सेक स्क्वायर एक्स, तो इसको टी ले लोगे, ये डी टी बन जाएगा, तो क्या बन जाएगा answer, log tan x, tan x equal to, इसी तरीके से माइनस बाहर कर दो, ये क्या बन जाएगा अपने पास, टेन वाई को टी ले लो, ये डी टी बन जाएगा, ये बन जाएगा log tan y plus c की जगह क्या ऐड कर दो, लॉग सी। हाँ अब एक काम करो, इसको इधर ऐड कर दो, तो log tan x plus log tan y equal to log of c. Tan x और टेन वाई, देखो लॉग ए प्लस बी कितना होता है, log of a into b, कितना होता है, log of a into b, तो ये क्या बन जाएगा, log of tan x into tan y equal to log of c.
और log Log of c.
ये आपका आंसर है। आप चाहो तो लॉग से लॉग कैंसिल कर सकते हो। फाइनली आंसर आएगा c equal to tan x into tan y. Finally answer ये है।